Hello my lovely YouTube family, welcome to my YouTube channel और I hope you all are doing great. Well video start करते हैं इसी दुआ के साथ, इसी प्रेयर के साथ कि हम सबकी पीपीआर जल्दी आ जाए। और आज की वीडियो की स्टार्टिंग में करने वाली हूँ जिनको फोर्टीन फैब को यानी वैलेंटाइंस डे के दिन अपनी पीपीआर रिसीव हुई है, उनके लिए ये वैसे ही बहुत ज़्यादा लकी वो लोग रहे हैं और बहुत ज़्यादा हैप्पी डे रहा है उनका। सो, मुझे मेरे सब्सक्राइबर ने ही कल एक मैसेज सेंड किया that hello Savi, finally I got PPR on Valentine's Day, super happy today, file submitted on fourteen Feb 2021, biometric इनका 25 अप्रैल 2021 का है एंड अपफ्रंट मेडिकल इनका था। एडिशनल डॉक्यूमेंट रिक्वेस्ट इन्हें आई है जनवरी 14 2022 को, जिनमें इनसे मांगी गई pay slips and bank statement of both and PPR इन्हें रिसीव हुई है फोर्टीन फैब को। सो, ये कहती हैं all the best to you all and be positive. Many many congratulations यार, वैलेंटाइंस डे से अच्छा कौन सा दिन हो सकता है पीपीआर आने के लिए। वैसे किसी भी दिन आ जाए हम तो हैप्पी ही हैं, लेकिन उस दिन आना एक और ज़्यादा हैप्पीनेस की बात है। तो अब बात करेंगे कमेंट सेशन की। कमेंट सेशन में कल मुझे आ, केतन पटेल जी का कमेंट आया, hello Savi, I applied for spouse open work permit on seventeen September 2021 and biometric has been done and updated on 29 September 2021. Can I proceed with upfront medicals or do I have to wait till IRCC sends medical request letter? तो इन्हें श्वेता जी ने रिप्लाई किया है, you can do upfront medicals, you don't have to wait for them to send request, you can do upfront medicals. Yes, you can do upfront medical. अभी मैंने भी अपने स्पाउस को नहीं बोला है कि अपफ्रंट मेडिकल जाके करवा लो, क्योंकि हम लोग रिक्वेस्ट का ही वेट कर रहे थे। कई बार अपफ्रंट मेडिकल अपडेट भी हो जाता है तो ये मतलब नहीं होता उसका कि हमारी फाइल का प्रोसेसिंग जल्दी हो जाएगा। आ, कई लोगों को ये भी लगता है कि ये टाइम सेविंग है, जैसे अपडेट हो गया तो रिक्वेस्ट आने के बाद हमें उतना टाइम बच जाएगा, लेकिन मैं रिक्वेस्ट का ही वेट कर रही हूँ पर्सनली कि हमें मेडिकल रिक्वेस्ट आ जाए और फिर जाकर हम अपडेट जल्दी जल्दी अपना मेडिकल करवा लें। नेक्स्ट है रियान मोन्टेरियो जी ने मुझे कमेंट किया है, hi today my medicals got approve, file lodged on four twelve twenty twenty one and biometric date इन्होंने लिखी है six one twenty twenty two, medicals update हुए हैं fourteen two twenty twenty two. Well आपका पीपीआर भी जल्दी आ जाए। अमरिंदर सिंह मुझे पूछते हैं कि Savi can you got visitor visa? Okay, मुझे विजिटर वीज़ा की अभी कोई अपडेट नहीं मिली है खुद की। एंड फाइल कई लोगों ने अपनी टाइमलाइंस बताई है कि हमने फाइल 18 3 2021 में लगाई है, कब तक विजिटर वीज़ा मिलेगा? जल्द ही मिल जाएगा क्योंकि फैब की मोस्ट ऑफ द पीपीआर हमें देखने को मिल रही है। जो मेरे दिल को लाइन टच हुई है, आप भी ये ज़रूर कमेंट सुनिएगा, पढ़ भी सकते हैं, प्रीवियस वीडियो में ये कमेंट है, नमिता गुडे जी ने कमेंट किया है। क्या मीन्स हमारी हम किस दौर से गुजर रहे हैं स्पाउस ओपन वर्क परमिट वाले। टाइमलाइन शेयर करना इज़ डिफरेंट थिंग, बट इन्होंने जो लिखा है awaiting, my daughter is so sad and she thinks that I have left her and husband alone. She has become so matured, but my family need me and I too need them desperately. Almost a year I am far away. बहुत ज़्यादा दिल को लगती हैं ऐसी लाइंस। यस, बच्चे सोचते हैं कि हमारे पेरेंट्स, जैसे इनकी बेटी ने सोच रही होगी कि मम्मी हमें छोड़ के चले गई, सो सैड। आईआरसीसी को ऐसे केसेस जल्दी अप्रूव करने चाहिए, क्योंकि कई बार हमारी नीड होती तो सबको नीड है, लेकिन किसी को ज़्यादा नीड है। जैसे मेरी बेटी मेरे पास है तो फिर भी बेटर है सिर्फ स्पाउस से दूर वरना बच्चों से दूर होना is difficult, way difficult. Next हम पीपीआर टाइमलाइन SOWP का रिफ्यूज़ल केस डिस्कस करेंगे that file lodged on six April 2021। Biometric इनका अपडेट हुआ है फोर्टीन अप्रैल 2021 को। कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर इन्हें ट्वेंटी थर्ड जून को मिल गया था 2021 में ही, और रिफ्यूज़ल इन्हें मिला है फोर्टीन फरवरी 2022 को। रीजन रिफ्यूज़ल का इनका आया है, you have been unable to adequately demonstrate that you meet the requirements of SOWP under section 205 of the regulations. Sad, very sad. Next हम डिस्कस करेंगे एक और टाइमलाइन SOWP file सितंबर 2021 में अप्लाई की गई थी इनके द्वारा, लेकिन इन्होंने विजिटर वीज़ा फिर से अप्लाई किया और विजिटर वीज़ा इनका अप्रूव हुआ है फिफ्टींथ फैब 2022 को। कॉन्ग्रेचुलेशंस। और एक विजिटर वीज़ा रिफ्यूज़ल केस यहाँ पर है। सेकेंड फैब को पुराने पोर्टल पे ही इन्होंने अप्लाई किया था, रिजेक्शन इन्हें मिला है फोर्टीन फैब को। पर्पस इनका था मेडिकल इमरजेंसी का, और इनका साथ ही साथ स्पाउस ओपन वर्क परमिट भी लगा है सिक्सटीन सितंबर 2021 का, जिसमें मेडिकल अपडेट नहीं हुआ है और रीज़न सेम है। I don't know why, मैं पिछले दो हफ्तों से या तीन हफ्तों से रीज़न सेम ही देख रही हूँ ऑलमोस्ट रिफ्यूज़ल का, कि आईआरसीसी को डाउट है कि वो कनाडा छोड़कर नहीं जाएंगे। नेक्स्ट रिफ्यूज़ल नए पोर्टल का है, विजिटर वीज़ा का ही केस है। अक्टूबर 29, 2021 में फाइल अप्लाई की गई थी और SOWP इनका टेंथ ऑफ अप्रैल का है प्रोसेसिंग में, लेकिन इन्हें रिफ्यूज़ल मिला है फिफ्टींथ फैब को विद अ कॉमन रीज़न, आप कनाडा छोड़कर नहीं जाएंगे। नेक्स्ट पीपीआर हमें रिसीव हुई है ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर 2021 को, इनका बायोमेट्रिक डन है और मेडिकल पास थर्टीन जैन 2022 का है और पीपीआर मिली है फोर्टीन फैब 2022 को। कॉन्ग्रेचुलेशंस। नेक्स्ट हमारे पास अगेन विजिटर वीज़ा रिफ्यूज़ल का है, अप्लाई किया गया था 21 अक्टूबर 2021 में, बायोमेट्रिक 1 दिसंबर 2021 का है और रिफ्यूज़ल इन्हें मिला है फ़र्स्ट रिफ्यूज़ल इन्हें मिला है 26 जनवरी 2022 को। फिर से इन्होंने अप्लाई की फ़ाइल थर्ड फैब को और रिफ्यूज़ल मिला है नाइन्थ फैब 2022 को। ये लेट शेयर कर रही हैं क्योंकि रहता है ना, जब रिफ्यूज़ल आता है तो कई बार हम लोग <laughs> और सैड हो जाते हैं उसके बाद। इन्होंने सोचा कि दूसरे को हेल्प मिल जाए क्योंकि कई लोगों को लग रहा है नए पोर्टल में हम लोग विजिटर वीज़ा की फ़ाइल लगा देंगे तो हमारा अप्रूवल आ जाएगा। लेकिन मोस्ट ऑफ़ द केसेस अब जो है ना वो रेशियो रिफ्यूज़ल का बढ़ता नज़र आ रहा है मुझे तो। तो रहने देते हैं प्रोसेसिंग अपनी SOW फ़ाइल पे ही चलने देते हैं। विजिटर वीज़ा का वैसे भी रिफ्यूज़ल सिनेरियो बढ़ गया है इसका। सो next हमारे पास है अप्लाइड हुई है file thirty first Jan twenty twenty one को। बायोमेट्रिक इनका हुआ है फोर्थ फैब 2021 को। बायोमेट्रिक अपडेट हुआ है टेंथ फैब को। मेडिकल इनका अपफ्रंट था फिफ्टीन जून 2021 को और मेडिकल अपडेट हुआ है नाइन्थ सितंबर 2021 को। पीपीआर मिली है फोर्टीन फैब 2022 को। कॉन्ग्रेचुलेशंस टू you again हमारे पास विजिटर वीज़ा का रिफ्यूज़ल केस है जिन्होंने फोर्टीन जनवरी 2022 को अप्लाई किया था और बायोमेट्रिक इनका पहले से ही हुआ है क्योंकि SOWP में इन्होंने फ़ाइल लगाई है अपनी। बैकग्राउंड चेक इनका फोर्टीन जैन को ही हो गया था। फाइनल डिसीजन आया है फोर्टीन फैब को, जिसमें इनका रिफ्यूज़ल आया है। और रिफ्यूज़ल का रीज़न सेम है कि आप कनाडा छोड़कर नहीं जाएँगे। तो ये थी आज की पीपीआर टाइमलाइंस। टाइमलाइंस देख के यही लग रहा है कि जो दिसंबर 2020 की फाइल्स एक दो जो बची होंगी, एक दो से मतलब है बहुत कम केसेस बचे हैं, तो उनके पीपीआर टाइमलाइंस आ रही हैं। और जनवरी लास्ट वीक की भी हम टाइमलाइंस देख रहे हैं, थर्टी फ़र्स्ट जैन को अप्लाई हुई है फाइल, उनकी टाइमलाइंस पीपीआर आ रही है हमारे पास। एंड फैब का फ़र्स्ट सेकंड वीक की टाइमलाइंस देखने को मिल रही है, जिन्होंने फैब फ़र्स्ट सेकंड वीक में अप्लाई किया था, लाइक एक ही फोर्टीन फैब की ही हमने डिस्कस करी है। इट मीन्स प्रोसेसिंग बहुत तेज़ी से हो रही है और हमें हमारी पीपीआर बहुत जल्दी मिलने वाली है। I wish हम सबकी पीपीआर जल्दी आ जाए और हम ऐसे ही अपने वीडियोस में शेयर कर सकें। अगर आप ग्रुप में नए हैं, अगर आप मेरी videos for the first time देख रहे हैं तो मैं टाइमलाइंस डिस्कस करती हूँ, टाइमलाइंस शेयर करती हूँ कि ताकि हम लोग सारे लोग मोटिवेट हो सके, क्योंकि मैं खुद भी एक एप्लीकेंट हूँ और I know family से दूर रहना कितना मुश्किल है, अपने स्पाउस से दूर रहना, फैमिली से तो दूर रह ही रहे हैं हम। एंड uh, जो अपने बच्चों से भी दूर है, hats off to them, because patience अभी बहुत ज़रूरी है हमारे लिए और बच्चों के मामले में हमारा पेशेंस भी डगमगा जाता है। So hats off to you जो लोग भी अपने बेबीज से दूर हैं। And good luck to you all, take care. मिलते हैं अगली वीडियो में न्यू पीपीआर टाइमलाइंस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और एक ही प्रेयर, हम सबकी पीपीआर बहुत जल्दी आ जाए।